जय हिंद दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको fundamental right के पहले point equality before the law के चारों आर्टिकल्स को सिंपल एक्सप्लेन करने की कोशिश करूंगा। इसका पीडीएफ भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बिना किसी देरी के चलो शुरू से शुरू करते हैं। fundamental rights, इनमें हमारे भारत में रहने वाले हर व्यक्ति का मौलिक अधिकार लिखा हुआ है, जो कि संविधान के पार्ट तीन में आता है और इसे अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया है। साथ ही यह बता दो कि fundamental rights पहले सात था, अब छः है, एक हटा दिया गया है। वो एक कौन हटाया गया है? वो आर्टिकल इकतीस था, जो कि Right to property के बारे में बताता है। यह हटाया गया था फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट के द्वारा, जो कि 1978 में हुआ था, और इसे हटाकर संविधान के पार्ट बारह के आर्टिकल 300 ए में रख दिया गया है। आइए अब हम लोग एक एक करके आर्टिकल्स को समझते हैं। पहला है हमारा आर्टिकल बारह, जो कि Defination of State यानी कि राज्य की परिभाषा बताता है। राज्य की परिभाषा किस माध्यम से बताता है, ये समझने की कोशिश कीजिए। परिभाषा से इसका मतलब ये नहीं कि राज्य का एरिया या बाउंड्री कितना है, बल्कि यह है कि मान लो किसी राज्य में अगर लॉकडाउन लगा है तो उस दौरान तुम घूमते हो तो पुलिस द्वारा अरेस्ट हो जाओगे। इस परिभाषा से यह तात्पर्य निकलता है, ठीक है। आर्टिकल तेरह क्या कहता है? सिंपल भाषा में कहूँ तो आर्टिकल तेरह के हिसाब से पार्लियामेंट में कोई भी लॉ नहीं बन सकता है मौलिक अधिकारों के विरुद्ध। यानी कि दोस्तों आर्टिकल बारह और आर्टिकल तेरह fundamental rights को डिफेंस करने के लिए बनाया गया था। अब हम दोस्तों fundamental rights के पहले पॉइंट Right to equality के पहले आर्टिकल को देखेंगे। आर्टिकल पंद्रह बताता है कि आपके साथ पांच आधार पर कभी भेदभाव नहीं होगा, जिनमें से पहला है धर्म, फिर मूल्यवंश, मूल्यवंश यानी नागरिकता, फिर जाति, फिर लिंग यानी कि आप मेल हैं या फीमेल हैं, और साथ ही जन्म स्थान यानी कि आप कहाँ के रहने वाले हैं। अब दोस्तों कई लोगों के मन में सवाल आ रहा होगा कि आरक्षण के थ्रू तो भेदभाव देखा जाता है, तो मेरे भाई मैं आपको समझा दूं कि आरक्षण पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन के साथ लगाया जाता है। मतलब इसका ये निकला यानी भेदभाव किया भी जाता है तो ज़रूरतमंदों के लिए। जैसे कि यह, यह बताता है कि जो जातियां समाज में ऊपर उठ चुकी हैं उनको नहीं रोकेगा, बल्कि जो पीछे रह गई हैं उनको बढ़ावा देगा। ये आरक्षण होता है दोस्तों, और ये तब तक चलता रहेगा जब तक हमारे समाज में समानता नहीं आ जाए, ठीक है। अब आता है हमारा दोस्तों आर्टिकल सोलह। ये क्या कहता है? आर्टिकल सोलह यह बताता है कि सरकार अगर कोई भी सरकारी नौकरी निकालती है तो वो हर व्यक्ति के लिए समानता नज़र से देखा जाएगा। हाँ, लेकिन इनमें आरक्षण भी होगा, वो भी पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन के साथ, जैसा कि मैंने ऊपर समझाया है। फिर दोस्तों हमारा आता है आर्टिकल सत्रह, जो कि Abolition of untouchability बताता है। यानी आर्टिकल सत्रह के हिसाब से छुआछूत को ख़त्म कर दिया गया है। मतलब कोर्ट यह कहता है कि अगर किसी व्यक्ति को कोई बीमारी है जैसे कोरोना, तो आप उससे दूर हट सकते हैं, लेकिन जाति के आधार पर आप उसे छुआछूत नहीं कर सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों देखते हैं कि आर्टिकल 18 क्या कहता है। इसके आधार पर अब कोई खुद को टाइटल नहीं दे सकता है। टाइटल वह जो किसी एक आदमी को दूसरे आदमी द्वारा श्रेष्ठ दिखाता है, जैसे महाराज, राय, चौधरी, राय बहादुर आदि। फिलहाल एबॉलिशन ऑफ टाइटल के हिसाब से भारत में टाइटल बंद कर दिया गया है, लेकिन नेशनल अवार्ड जैसे पद्म भूषण, पद्मश्री आदि अवार्ड मिलते हैं, लेकिन आप इन अवार्ड के नाम आप अपने नाम के आगे नहीं लगा सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में मैं आपको Right to Equality ही बताऊंगा, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको राइट टू फ्रीडम बताऊंगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। जय हिंद।